नमस्कार दोस्तों, तो अगेन आज हम बहुत सारे लोगों का मैसेज आता रहता है कि जियोमेट्रिक अनशार्पनेस क्या है। तो जियोमेट्रिक अनशार्पनेस मतलब एक तो ऐसा है कि शेडो फॉर्मेशन के ऊपर काम करता है। सिंपल बात मैं आपको ये बोलूं कि दिन में आपको 12 या 1 बजे सन आपके एकदम मुंडी के ऊपर है, फिर आप अपना शेडो खुद का देखेंगे, आपकी परछाई, आपकी जो परछाई है वो आप देखेंगे तो कैसा मस्त नीट एंड क्लीन आएगा। तो ऐसा ही हमको फिल्म के अंदर इमेज चाहिए। अगर हम फिल्म के अंदर ऐसा इमेज नहीं लेंगे तो हमको क्या होगा, ये जो हमारा फिल्म है वो फजी सा महसूस होगा। देखो यहाँ पे कैसा है, ये जो है ना ये एरिया, इतना एरिया, वो थोड़ा कलर से मैं दिखाता हूं, ये एरिया, ये एरिया फजी महसूस होगा। अगर वहां पे कुछ क्रैक वगैरह होगा तो हम लोगों को प्रॉब्लम है ना, बात समझे। यहाँ पे भी देखो ज्यादा है, तो ये फजीनेस है, ठीक है। फजीनेस मतलब ऐसा कि आपको डबल डबल सा दिखेगा। ज्यादा दारू पी लेंगे, ज्यादा ड्रिंक कर लेंगे तो क्या होगा, हम लोगों को कैसा दिखेगा, दो आदमी दिखेंगे। ऐसा ऐसा लोगों के साथ शायद Experience हुआ होगा। हम, मैंने बात, मेरी बात की बात है, लेकिन मैं कहने का मतलब ये है आपको डबल डबल नहीं दिखना चाहिए, एकदम एक धार से बात जैसा नजर, एकदम मस्त शातिर सा दिखना चाहिए, RT Film दिखना चाहिए, तब जाके हम लोगों को अच्छा सा शार्पनेस मिलेगा, ठीक है। अभी कहने का मेरा मतलब यह है जियोमेट्रिक अनशार्पनेस है क्या, और हम लोगों को ये जो डिस्टेंस है सोर्स टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बोलते हैं उसको, ये कितना रखना है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाए, तो इसके बारे में आज का मेरा ये डिस्कशन है। तो मैं आपको बोल देता हूं जियोमेट्रिक अनशार्पनेस के बारे में। जनरली सोर्स ऐसा होता है, ठीक है, सोर्स ऐसा है, यहां से रेज सब यहां से ऐसे निकले और ये, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, क्या बोलते हैं ऑब्जेक्ट, कुछ लोग उसको स्पेसिमेन भी बोलते हैं, ठीक है, कुछ लोग उसको जॉब भी बोलते हैं, ठीक है, कुछ लोग उसको सक्सीम, लॉन्ग सीम, ये सब चीज बोलते हैं। जो भी है आपका यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, ये जो है वो फिल्म है, ठीक है। तो हम लोगों को बहुत सारे लोग ऐसा होते हैं कि ये सोर्स टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो कैपिटल डी है, वो हमें कितना रखना चाहिए ताकि हमारा शेडो जो है, हमारा इमेज जो है फिल्म के अंदर प्रॉपर आए। फिल्म के अगर दिन के 4 बजे सन जो है वो थोड़ा झुक गया होगा, उस दिन उस टाइम पे आप अपना खुद का शेडो देखिए, आपके ऊपर रेस पड़ते हैं तो आपका खुद का शेडो क्या है, वाइड हो जाएगा, फजी सा महसूस होगा, मतलब बहुत लंबा हो जाएगा। आप दिन के 12-1 बजे आप देखेंगे तो शायद आपने कपड़े टी शर्ट पहना है तो टी शर्ट का भी थोड़ा बहुत वो आकृति शेप बन जाएगा, तो आपको पता चलेगा कि हाँ हमने हाफ कट का पहना है कि। लेकिन वही चीज अगर आप दिन के 4 बजे देखेंगे तो सन जब अगर झुक गया है और झुकने के टाइम हम लोग देखेंगे तो फजी महसूस होगा। तो ऐसा भी फिल्म के अंदर भी होता है ना। हम लोगों को तो क्या चेक करना है, डिसकंटिन्यूटी चेक करना है, लेकिन डिसकंटिन्यूटी चेक करते करते पता चला कि ये डिसकंटिन्यूटी 5 एमएम का है, लेकिन फिल्म के अंदर ब-, बना रहा, दिखा रहा है 20 से 25 एमएम का, तो हम लोग 20 से 25 एमएम एक्सकेवेशन कर देंगे। समझो हमको पता चला कि ये 5 एमएम का ये डिफेक्ट है, तो ये जो डिफेक्ट था वो क्या बन जाएगा, प्रॉब्लम क्या होगा कि वो लंबा हो जाएगा। और हम लोग अगर जियोमेट्रिक अनशार्पनेस ज्यादा है तो, अगर ज्यादा है, समझो यहाँ पे ये 5 एमएम का था, लेकिन ये फिल्म जो है उसके अंदर हमको शायद 15 एमएम 20 एमएम का भी मिल जाए, तो ये भी हो सकता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, हम लोगों को जैसा इमेज है वैसा ही दिखना चाहिए, तो उसको बोलते हैं जियोमेट्रिक अनशार्पनेस। ये कैलकुलेशन कैसे करना है, ये जो चीज है यहां से ये, ये कैपिटल डी है, यहां से फिल्म कितना डिस्टेंस पे रखा है उसको स्मॉल डी बोलते हैं, इसको सोर्स एफ बोलते हैं, उसका साइज है, सोर्स का साइज क्या है, सोर्स साइज, सोर्स का साइज कितना है वो, क्योंकि वो सोर्स लंबा छोटा मोटा पतला जो भी है उसका साइज तो होगा, वो साइज है, ये कैपिटल डी है, ये फिल्म टू ऑब्जेक्ट जो है फिल्म की ऊपर साइड से, मतलब ये ऑब्जेक्ट की ऊपर साइड से फिल्म जहां तक रखते हैं वो डिस्टेंस को स्मॉल डी बोलते हैं। तो अभी मैं आपको ये बोलूं जियोमेट्रिक अनशार्पनेस का ऐसा है, UG is equal to UG मतलब जियोमेट्रिक अनशार्पनेस, ठीक है, UG is equal to capital F into small D divide by capital D. अभी मैं आपको यहां पे समझो एक सोर्स है, ठीक है, यहां पे मेरा कोई एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इसके बाद यहां पे नीचे एक फिल्म ऐसा चिपकाया हुआ है, तो ये जो है वो फिल्म है, ये जो है वो ऑब्जेक्ट है, ये जो है वो सोर्स है, ठीक है। तो यहां से ये जो डिस्टेंस है उसको कैपिटल डी बोलते हैं, यहां से ये जो डिस्टेंस है उसको स्मॉल डी बोलते हैं, ठीक है। और ये जो है सोर्स उसका साइज जो है वो साइज तो उसको बोलते हैं एफ। तो ऐसे ऐसे रेज आएगा, आएगा ना ऐसे ऐसे। अभी, अभी मैं इसको कितना डिस्टेंस रखना है डी, उसकी हम लोग बात करते हैं। क्या करते हैं, डी कितना रखना है वो, ठीक है। चलो हम लोग ऐसा करते हैं कि हम, हमने बात किया ना जियोमेट्रिक अनशार्पनेस कम करने का एक ऐसा है कि आपको फिल्म जो है वो ऑब्जेक्ट को नीचे एकदम चिपका के रखो, उसके डिस्टेंस जितना कम होगा जियोमेट्रिक अनशार्पनेस कम होगा। क्यों? क्योंकि देखो हमको कम करना है ना, यूजी को कम करना है, मतलब डी जो है उसको एकदम छोटा रखना पड़ेगा, मतलब फिल्म जो है लॉन्ग सीम या शॉर्ट सीम या जिसका भी हमको RT करना है वहां पे चिपका के रखना पड़ेगा, तो ही कम होगा ना। अगर वो दूर लेके जाएंगे तो प्रॉब्लम होगा ना, वो दूर लेके जाएँगे तो यूजी बढ़ जाएगा, यूजी बढ़ेगा मतलब जियोमेट्रिक अनशार्पनेस बढ़ेगा, जियोमेट्रिक अनशार्पनेस बढ़ेगा इसका मतलब आपका जो शेडो है वो धुंधला सा पड़ता जाएगा। जितना यूजी ज्यादा बड़ा उतना धुंधलापन ज्यादा, जितना यूजी छोटा उतना धुंधलापन कम, मतलब एकदम क्लियर इमेज, ठीक है। तो बात ये है। अभी बा-, आगे बात करते हैं एफ की। एफ तो सोर्स का साइज है, समझो एफ ये जो है इसको मैं थोड़ा जूम करके ड्रॉ करता हूं यहां पे, तो ये एफ जो है वो ऐसा कुछ होगा, राइट, ठीक है, वो ऐसा कुछ होगा, सोर्स रेक्टेंगुलर या स्क्वायर जो भी है व्हाटएवर। तो समझो एफ किसी ने बोला है कि F is equal to two into three ऐसा कुछ दिया है, समझो एग्जाम्पल के तौर पे समझो आप, या तो टू इंटू फोर दिया है, ठीक है, मतलब टू मतलब टू इसका विड्थ, ये लेंथ और विड्थ ऐसा समझो आप, टू इंटू फोर ऐसा कुछ है, ठीक है। तो पाइथागोरस का तो नाम सुना ही है, पाथु, पथु बाबा का, ठीक है। वो ऐसा बोलता है हम लोगों को एफ जो है इसमें टू भी नहीं लेना है, फोर भी नहीं लेना है, हम लोगों को उसका डायागोनल चेक करना है, डायागोनल लेना है, ठीक है। डायागोनल लेंगे तो ही हमको पता चलेगा। तो पाइथागोरस हम लगाएँगे तो F is equal to, sorry F is equal to तो नहीं बोलेंगे, ये पाइथागोरस इसको एक्स रखते हैं, तो हम लोगों को यहाँ पे x is equal to root में, अदरवाइज ऐसा भी कर सकते हैं, देखो ये पाइथागोरस है, इसमें नया कोई रॉकेट नहीं, x square is equal to इसको फोर स्क्वायर प्लस टू स्क्वायर कितना हुआ, सोलह प्लस चार, तो एक हो गया बीस, तो x is equal to root twenty हो गया, स्क्वायर को निकालेंगे तो, है ना, तो कैलकुलेटर है मिला, ओके भाई इसको निकालो, ट्वेंटी का रूट निकालो, कितना आया, x is equal to four point forty seven M M आया, आया ना। तो मेरा एफ जो मुझे लेना है वो यही है, एफ मुझे लेना है फोर पॉइंट फोर्टी सेवन एम एम, ठीक है, ये हमारा एफ हो गया। तो अभी मैं आपको ये बोलूं, ये थोड़ा कैलकुलेशन ऐसा है, ठीक है, अभी एफ आपको मिला फोर पॉइंट फोर्टी सेवन, ठीक है। समझो आप ये डी है, कोई ऐसा समझो कि तीस एम एम थिकनेस है इसका, कितना है, तीस एम एम थिकनेस है स्पेसिमेन का है, एग्जाम्पल के तौर पे समझो। तो हम लोग फिल्म चिपका के ही रखेंगे, तो इसका मतलब स्पेसिमेन का थिकनेस हुआ वही डी स्मॉल डी हुआ, ठीक है। तो आपका स्मॉल देखो क्या हुआ, F is equal to four point forty seven M M और आपका small d is equal to तीस एम एम, ठीक है, और आपका कैपिटल डी, समझो आपने एक कैपिटल डी है, ये कैपिटल डी वो 500 एम एम रखा, ऐसा हम मान लेते हैं 500 एम एम, ठीक है, 500 एम एम रखा, तो UG is equal to F कितना है 4.47 इंटू डी है 30 डिवाइड बाय 500 करो, कितना आ रहा है यूजी, कितना आ रहा है भाई? देखो इंजीनियरिंग आपने कर लिया है, अगर यहाँ पे आप ये सब सीखने आए हैं तो आपको डेफिनेटली मैथ्स आपका अच्छा होना चाहिए, ठीक है। ये इतना आया यूजी, कितना आया? इतना आया। इसका मतलब जितना यूजी हमको कम करना है, अगर यूजी हम जितना कम करेंगे उतना अच्छा है हमारे लिए, अच्छा है ना इतना? भाई जोर से बोलो। हाँ ओके, <laughs> जागते रहो, ठीक है। अभी देखो यूजी आपका पॉइंट ट्वेंटी सेवन आया, इसका मतलब हमें कैसे पता चलेगा कि यूजी ये आया है वो बराबर है कि नहीं बराबर है, हमें कैसे पता चलेगा? तो इसके लिए कोड जो है ए सेमी सेक्शन 5 आर्टिकल 2 जो है उसमें टेबल क्लोज नंबर 274 जो है उसमें क्लियर बोला गया है कि जो भी 50 एमएम से कम थिकनेस हो, अगर 50 एमएम से कम थिकनेस हो तो यूजी इससे छोटा ही रहना चाहिए 0.51 से। अगर आपका थिकनेस 50 से 75 के बीच में हो तो आपका यूजी 0.76 ही रहना चाहिए, उससे कम रहना चाहिए, ज्यादा तो नहीं होना चाहिए। इसके बाद 75 से 100 एमएम हो, अगर स्पेसिमेन का थिकनेस की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो आपका यूजी है 1.102 से ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। और आपका अगर मटेरियल थिकनेस 100 एमएम से ज्यादा हो तो यूजी इससे बढ़ना नहीं चाहिए। अगर इससे बढ़ गया तो मटेरियल जो है वो धुंधला होने लगेगा, मटेरियल का इमेज जो है, स्पेसिमेन का जो इमेज फिल्म के अंदर आएगा वो धुंधला महसूस होगा, हम लोगों को प्रॉपरली नहीं दिखेगा, फजी इमेज महसूस होगा। इसी की वजह से ये यूजी फाइंड किया जाता है। मैं आपको बोला ना सन का 12 बजे हमको एकदम अच्छा सा दिखेगा और 4 बजे, तो अगर हम लोगों को डिस्टेंस भी बराबर रखना है, डिस्टेंस बराबर नहीं रखेंगे तो वो भी एक प्रॉब्लम है ना, उसी की बात चल रही है, हैं? नहीं, ये यूजी इतना रहना चाहिए, यूजी उससे कम रहना चाहिए यूजी। तो अभी हमने कितना एमएम थिकनेस लिया था,
डी ना होगा।
कौन सा, ये 50 एमएम नहीं, ये जियोमेट्रिक अनशार्पनेस यूजी उतना नहीं होना चाहिए, यूजी इससे कम होना चाहिए। अभी हमने कैलकुलेट किया हमारा कितना था थिकनेस, हमने कितना थिकनेस लिया, हमने एक जगह पे थिकनेस लिया ना, यहाँ पे कितना लिया था थिकनेस डी का, डी का थर्टी एम एम लिया था। तो यहाँ पे ये जो है वो डी है, ये जो है वो कैपिट सॉरी स्मॉल डी है, स्मॉल डी है, क्या है ये, ये जो है वो स्मॉल डी की बात कर रहे हैं, स्पेसिमेन का थिकनेस की बात कर रहे हैं। हम लोग ऐसा एज्यूम करेंगे यहाँ पे कि फिल्म जो है वो चिपका के रखा है, ऐसा जनरली चिपका के ही रखते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं चिपकाते नहीं है तो ये एक्सेप्ट नहीं है, ठीक है। आपको चिपकाना है तो स्मॉल डी की बात है और ये जो है वो यूजी है, ठीक है। अभी समझ में आया? अभी दूसरी बात, यूजी आपने कितना अभी लिया था थिकनेस, कितना एमएम थिकनेस लिया था? थर्टी एम एम लिया था, ठीक है, थर्टी एम एम लिया था, तो आपका यूजी कितना आना चाहिए टेबल के हिसाब से आपको पता चल जाएगा, 0.51 से कम होना चाहिए, क्योंकि आपने 30 एम एम लिया है थिकनेस तो 50 के नीचे आता तो ये 0.51 से कम आना चाहिए।
Zero point fifty six.
तो आपने अभी कैलकुलेट किया 0.27 आया, तो दिस इज एक्सेप्टेबल। इसका मतलब आप 500 रख सकते हैं, 500 से ज्यादा रखेंगे तो भी चलेगा, थोड़ा कम रखेंगे तो यहाँ पे आपको वैल्यू अलग डालना पड़ेगा, फिर यूजी कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है कि एफ तो आपको ऑलरेडी पता ही होता है, याद रखो एफ आपको ऑल टाइम पता होगा, ठीक है। ये कैपिटल स्मॉल डी जो है वो भी आपको पता ही होगा, क्योंकि कितने थिकनेस का RT करना है वो तो आपको पता ही है ना। तो, तो आपको डी कितना रखना है वो पता करना है, तो यूजी यहाँ पे वैल्यू दिया गया है वो वैल्यू डाल देंगे तो डी कैलकुलेट हो जाएगा। तो डी जो आया वो उससे ज्यादा रखना है, उससे कम नहीं रखना है, और जो आया है उससे ज्यादा रखना है। अगर आप ऐसा कैलकुलेट करते हैं, चलो मैं आपको दूसरी तरह से कैलकुलेट करवाता हूं, ठीक है। UG is equal to F into D divide by capital D. ये सोर्स है, यहां से ऐसे रेडिएशन आया है, यहाँ पे कोई एक स्पेसिमेन है, यहाँ पे एक, अ, फिल्म चिपकाया हुआ है नीचे, तो ये जो है वो, अ, सॉरी, ये जो है वो स्मॉल डी है, ये जो यहाँ से ये जो साइज है सोर्स टू ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो कैपिटल डी है, ये यहाँ पे एफ है, ठीक है। अभी मैं आपको बोलूं F is equal to same two into four वाला ही लेते हैं, ठीक है, ऐसा स्क्वायर वाला रेक्टेंगुलर वाला। तो एफ हमको कितना मिला था, 4.47 मिला था आपको, इतना है समझो, क्योंकि पाइथागोरस से ये, ये 2 है, ये या तो ये 2 है या 4 है, जो भी है ऐसा समझो पाइथागोरस एफ आपको पता है, डी चलो हम लोग 40 एम एम थिकनेस लेते हैं, कितना 40 एम एम लेते हैं, नहीं नहीं चलो 40 नहीं, किसी का नहीं, 78 एम एम थिकनेस लेते हैं, चलो मजा आएगा देखते हैं। तो आपको ये जो डी है वो कितना हुआ, 78 एम एम, ठीक है। अभी 78 एम एम के लिए यूजी कितना होना चाहिए, यूजी इसमें आएगा 1.01 होना चाहिए, उससे कितना था यूजी 1.02। तो अभी इसके हिसाब से हम लोग कैलकुलेट करते हैं तो D is equal to F into D divide by UG। तो F जो है वो कितना है 4.47 इंटू स्मॉल डी जो है हमारा 78 है, अगर यूजी है 1.02 है, तो ये कितना आया डी, कैलकुलेट कर सकते हैं कोई, कितना आया भाई, 4.47 इंटू 78 डिवाइड बाय 1.02 कितना आया, 341 आया, 341.82 एम एम। तो आपको डी कितना लेना है, इससे कम लेना है या ज्यादा लेना है, इससे ज्यादा लेना है डी आपको, इससे ज्यादा लेना है, क्योंकि देखो ना यूजी हमको क्या करना है, यूजी कम करना है, मतलब जियोमेट्रिक अनशार्पनेस है, मतलब फजीनेस हमको कम करना है। अगर कम करना है तो डी हमको बढ़ाना पड़ेगा।
इससे सर कितना एक इंची के लिए
अरे ज्यादा मतलब ये 342 भी चलेगा, मतलब 341 से तो ज्यादा होना चाहिए। अब 500 लेंगे तो वेल एंड गुड सुपर आएगा, 800 लेंगे तो वेल एंड गुड और सुपर आएगा, मतलब जियोमेट्रिक अनशार्पनेस कम होता जाएगा जितना ज्यादा डी लोगे, क्योंकि यहाँ पे नीचे की साइड में है ना डी, तो जियोमेट्रिक शार्पनेस है, यही फ-, फंडा है, नया कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आपको आशा करता हूँ आप लोगों को ये सब चीज बात समझ में आया होगा। इसमें अभी और कोई डाउट है तो आप बोलो, कुछ भी डाउट नहीं है।
सर जैसे एफ है, एफ ऐसे टू इंटू फोर करके।
यस, अभी बात करते हैं एफ की। एफ आपको जनरली ऐसे दिया जाएगा कि टू इंटू थ्री या फोर इंटू फोर या तो थ्री इंटू फोर ऐसा करके ही दिया जाएगा। तो आपको तो पाइथागोरस से लगा देना है, इसमें क्या है, पथु बाबा तो है ही हमारे लिए, ठीक है।
तो नया कोई रॉकेट नहीं है। लोग ऐसा सोचते हैं कि मुझे ये डिस्टेंस कितना रखना है, तो ये डिस्टेंस रखने के लिए यही फॉर्मूला है मेरे भाई, और ये फॉर्मूला से सिंपल हम कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि तीन चीज तो हमारे पास अवेलेबल ही है, ऑल टाइम अवेलेबल है, ठीक है। ओके, अभी जियोमेट्रिक अनशार्पनेस का ये यहाँ पे फंडा दिया गया है कि कितना थिकनेस में क्या रखना है, वो सब चीज तो ये भी आप देख सकते हैं। आशा करता हूं आप लोगों को यहाँ पे सब चीज समझ में आया होगा। तो ये कोई सेशन नहीं था, ये ऑफलाइन में अभी मैं समझा रहा हूं वही चीज है।